हेलो एवरीवन, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। हम करने जा रहे हैं मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे जनरल स्टडीज़ पेपर 4 एथिक्स एंड वैल्यूज से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइस आज हम buddha की टीचिंग से रिलेटेड और देखने वाले हैं कि उन्होंने किस तरीके से हमें ऐसी लेसन्स दी, ऐसी टीचिंग्स दी, हमें ऐसा पढ़ाया, शिक्षाएं दी जिससे कि हम अप, हमारी लाइफ चेंज हो सकता है और हम अपनी लाइफ को बहुत अच्छे तरीके से स्पेंड कर सकते हैं। सो, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है गाइज, क्योंकि ये आपको हिस्ट्री में भी हेल्प करेगा एंड ये जो एथिक्स में तो हम पढ़ रहे हैं उसमें भी हेल्प करेगा। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि buddha है या buddha से रिलेटेड क्वेश्चन सिर्फ हिस्ट्री में ही पूछे जाएंगे, नहीं, हमें एथिक्स में भी उससे रिलेटेड उसके हिसाब से बना के फॉर्म करके क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सो गाइज बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग और अच्छा सेशन होने वाला है। तो आज आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे, उन पॉइंट्स को अपने पास नोट करके ज़रूर रखिएगा। It will help you a lot in the near future. तो शुरू करने से पहले गाइज, जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको स-, हमारी सारी की सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए अपलोड कर दी जाती है हमारे Telegram चैनल पे ही फ्री ऑफ कॉस्ट। और उसी के स-, जैसे कि हमारी Current Affairs के PDFs हैं या फिर ये जो हम मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस कर रहे हैं इसकी पीडीएफ है। और उसी के साथ साथ आपके लिए जो भी वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उसका भी डायरेक्ट लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। और गाइज़ अगर आप सिविल सर्विस, अ, अगर आप अपने एग्जामिनेशंस की प्रॉपर तरीके से सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं कहूँगी कि आपको Current Affairs के लिए बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपना टाइम, मनी, एफर्ट्स कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। All you need to do is आपको सिर्फ रेगुलरली जो Jha Sir Academy पे आप लोगों के लिए Current Affairs की वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको सिर्फ कंसिस्टेंटली उनको फॉलो करना है। That is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्जाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और गाइज़ हमारा जीएस का भी प्री प्लस मेंस बैच रन कर रहा है, आप उस बैच को ज़रूर ज्वाइन कीजिए क्योंकि उस बैच में GS 1 2 3 4 की बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं उस बैच में, और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता गाइज़, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा गाइज़ इस बैच को।
और गाइज़ हमारा मेंस का भी answer writing बैच रन कर रहा है, आप इस बैच को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। इस बैच में आपको 500 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी है, वो आपकी आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं, आपको मिस्टेक्स बताते हैं और इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाता है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। सो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा गाइज इस बैच को, अगर आप Civil Services examination की सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइज अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सो, हमारा क्वेश्चन है, what teachings of Buddha are most relevant today and why? Discuss. Buddha की कौन सी शिक्षाएँ आज सबसे अधिक प्रासंगिक हैं और क्यों? चर्चा करना। सो, ये क्वेश्चन गाइज GS 4 ethics से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2020 में पूछा था। तो जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं गाइज, तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि हमें ये बताना है कि जो बुद्ध ने अपनी टीचिंग्स दी थी, जो बुद्ध ने उस टाइम पे अपने लेसन्स प्रोवाइड किए थे कि क्या होना चाहिए या आपको कैसे करना चाहिए, कैसे आपको लाइफ जीनी चाहिए, तो उस कॉन्टेक्स्ट में वो आज के टाइम पे किस तरीके से रेलेवेंट है, मतलब कितनी ज़्यादा रेलेवेंट है और क्यों है वो रेलेवेंट आज के टाइम पे इतनी ज़्यादा क्यों है, मतलब वो उनकी महत्वपूर्ण वो इतने ज़्यादा आज के टाइम पे हैं, हैं तो वो क्यों है, हमें वो बताना है। ठीक है, तो हमें बेसिकली यहाँ पे भी दो पार्ट में ही क्वेश्चन पूछा गया है। फर्स्ट पार्ट में हमें ये बताना है कि क्या वो रेलेवेंट है या नहीं है, और वो बता के हमें मेनली क्या बताना है कि वो रेलेवेंट क्यों है और किस तरीके से है, राइट। तो चलिए गाइस अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। The main goal of Buddhism philosophy is to eliminate suffering and unhappiness. As the world increasingly grows interdependent and is beset by conflicts, Buddha's philosophies will only grow more relevant. तो मेन गोल हमें जो बुद्धिज्म की या उनकी जो आइडियोलॉजी, उनकी जो फिलॉसफी थी, उसका हमें क्या देखने को मिलता था कि वो क्या कहते थे कि सफरिंग को और अनहैप्पीनेस को, कि आप खुश नहीं हो, आप अपने दुख को ख़त्म करो, खुश रहो, आप अपने दुख को ख़त्म करो और जो आप सफ़र करते हो, आप परेशान रहते हो, आप तड़पते हो, आप उसको ख़त्म कर दो। कहते हैं ना कि थर्स्ट, आप किसी चीज़ की मतलब तन्हा, आप भूख प्यास मत रखो किसी चीज़ की कि मुझे ये नहीं मिला, वो डिज़ायर ही ख़त्म कर दो। अगर आप डिज़ायर ख़त्म कर दोगे तो आप खुश रहोगे, आपको परेशानी नहीं होगी, आप सफ़र नहीं करोगे। ठीक है, और जैसे जैसे अब वर्ल्ड क्या हो रहा है कि बढ़ता जा रहा है, मतलब जैसे जैसे इंक्रीज़ होता जा रहा है, आज के टाइम पे हमें देखने को मिल रहा है कि इंटरडिपेंडेंस बढ़ती जा रही है, वो इंटरडिपेंडेंस की वजह से क्या हो रहा है कि कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा हो रहे हैं, ज़्यादा लड़ाइयाँ हो रही हैं, ठीक है, लोग ज़्यादा दुखी रहने लग गए हैं, ज़्यादा अकेले लोन अलोन रहने लग गए हैं, फील करने लग गए हैं। तो ऐसे टाइम पे बुद्ध की जो फिलोसफीज़ हैं वो ज़्यादा रेलेवेंट हो गई हैं आज के टाइम पे, ठीक है, उनकी और बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है आज के टाइम पे उन टीचिंग्स की, right. So conceptual framework of Buddhist thought and its relevance, कि अब उन्होंने क्या बताया था कि किस तरीके की उनकी टीचिंग्स थी, हम उनके बारे में देखेंगे। The essence of Buddha's teaching is contained in the four noble truths. These four noble truths set out the path for an individual's enlightenment. अब जो बुद्धास की जो सॉरी बुद्ध की बुद्ध की जो टीचिंग्स थी वो उनके फोर नोबल ट्रुथ्स में बताई गई हैं। मतलब सारी की सारी टीचिंग्स एक आ, उनके अंदर इंक्लूडेड है फोर नोबल ट्रुथ्स जो बुद्ध ने दिए थे, ठीक है। और ये जो फोर नोबल ट्रुथ्स हैं ये एक ऐसा रास्ता बताते हैं, ऐसा पाथ क्रिएट कर देते बताते हैं हमें जिससे कि एक इंडिविजुअल एनलाइटनमेंट अटेन कर सकता है, ठीक है। एक व्यक्ति के ज्ञानोदय का मार्ग है ये। तो ये जो फोर नोबल ट्रुथ्स हैं वो क्या हैं, तो उनके बेसिस पे हमें क्या पता चलेंगे, जब फोर नोबल ट्रुथ्स हैं उसी के अंदर हमें बुद्ध की सारी की सारी टीचिंग्स के बारे में पता चल जाएगा और वो टीचिंग्स किस तरीके से रेलिवेंट है और क्यों रेलिवेंट है हमें वो भी पता चलेगा, हम उससे कनेक्ट करके बताएंगे। So first is the truth of दुख। दुख की सच्चाई की क्यों है, दुख क्यों है, उसकी सच्चाई क्या है, क्या रीज़न है उसके पीछे। According to Buddha all sources of happiness are transient. Any feeling of happiness is accompanied by dissatisfaction. उन्होंने क्या कहा है कि जो भी सोर्सेज हैं, मतलब जहाँ से भी आपको खुशी मिलती है, अब क्या होता है हम अपने से ही लगाते हैं, एक बार सोच के देखिए, हमारे पास जितना भी है किसी पर्सन के पास, बहुत कम ऐसे होंगे जो कि सेटिस्फाइड होंगे, जो खुश होंगे कि हाँ हमारे पास सब कुछ है, हमें जो है हम उसमें बहुत खुश हैं, हम सेटिस्फाइड हैं, हमें कुछ और नहीं चाहिए। ऐसा कोई नहीं होगा। जिसके पास जो है वो किसी दूसरे के लिए वर्क कर रहा होगा, किसी दूसरे के लिए रो रहा होगा कि अरे मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है। कोई भी पर्सन सेटिस्फाई होता ही नहीं है कम्प्लीटली तरीके से। जो चीज़ जिसके पास है वो दूसरी चीज़ के लिए दुख मना रहा होता है कि अरे इसके पास तो ये है, मेरे पास ही नहीं है।
या ये कितना लकी है, देख इसके पास ये है, बट जो चीज़ आपके पास है वो उनके पास नहीं है। तो वो उनने क्या कहा कि वो ट्रांजिएंट नहीं है, वो बिल्कुल अ, ऐसा नहीं है कि जो भी सोर्सेज हैं हैप्पीनेस के वो आपके लिए बहुत हैं। आपको कितनी भी हैप्पीनेस मिल जाए आप तब भी डिससेटिस्फाई होंगे ही होंगे, क्योंकि आप वो चीज़ों को देखेंगे जो आपके पास नहीं है, तो इसीलिए आप कभी सेटिस्फाई होते ही नहीं हैं। Thus, there is a need to look for happiness in external things rather than in our internal feelings and attitudes. तो हम क्या देखते हैं कि इसीलिए हम क्या चीज़ें देखते हैं हैप्पीनेस के लिए, हम बाहरी चीज़ों में देखते हैं बजाय कि अपनी अंदर की फीलिंग्स और अपने अंदर के एटीट्यूड को देखने की बजाय बाहरी फीलिंग्स पे ध्यान देते हैं कि किस तरीके से है, या हमारे पास ये चीज़ें नहीं है वो चीज़ें नहीं है। हम दूसरों को देख के परेशान होते हैं कि उसके पास तो ये है, हमारे पास ये नहीं है। तो वो क्या है, वो दुख का कारण है जिसकी वजह से हम दुखी रहते हैं मेनली। वो कहते हैं ना कि इतना, अ, जैसे वो मूवी में था ना थ्री इडियट्स में कि इतना दुख अपने लास्ट आने का नहीं आया जितना दुख दोस्त के फर्स्ट आने पे आया। कि अ-, अपने पास जो है अपने पे इतना दुख नहीं होता हमारे पास जो है या जो नहीं है, लेकिन अगर किसी और के पास कुछ है तो उस पे ज़्यादा दुख होता है। तो वो एक फ़िलॉसफी है जो चलती है और उसी के बारे में बुद्ध ने बताया भी। This doctrine of Buddhism is relevant in the light of increasing materialism and consumerism in society. अब ये जो डॉक्ट्रीन है ये आज के टाइम पे क्यों रेलेवेंट है, क्योंकि आज के टाइम पे हमें देखने को मिल रहा है कि क्या हो रहा है कि लोग चीज़ों से ज़्यादा प्यार करते हैं, या ज़्यादा हमें, अ, उपभोक्तावाद भी हमें देखने को मिल रहा है सोसाइटी में। तो जैसे हमने बोला ना कि अब क्या है कि लोग अपने अपने से करते हैं, अरे मेरे पास ये नहीं है, दूसरों को देख के परेशान रहते हैं, अरे उसके पास ये है मेरे पास नहीं है। तो ये चीज़ें आज के टाइम पे ज़्यादा से ज़्यादा ही बढ़ती जा रही है। पहले क्या होता था, पहले फिर भी मिलजुल के रहते थे, अब सब अपना अपना देखते हैं, अपने अपने अलग रहते हैं, दूसरों को देखते हैं अच्छा इसके पास ये है मेरे पास ये नहीं है, तो वो उसको, अ, लेने में जुट जाते हैं। तो वो हैप्पीनेस, वो सेटिस्फैक्शन उनको कभी मिलती ही नहीं, और ये रीज़न है उनके दुख का, इसीलिए लोग अनहैप्पी रहते हैं। तो इसीलिए ही ये आज के टाइम पे बुद्ध की ये टीचिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, right. Next is the truth of the origin of the दुख। अब हमने ये तो देख लिया कि दुख क्यों है, ठीक है, दुख है वो क्या रीज़न है उसका। अब हम देखेंगे कि इसका ओरिजिन बेसिकली होता कहाँ से है, कि दुख की उत्पत्ति ही कहाँ से होती है। द ओरिजिन ऑफ दुख is traced to craving conditioned by ignorance. अब ओरिजिन, अ, ये जो दुख का ओरिजिन है ये कहाँ से निकाला गया है, क्रेविंग, मतलब कि जितना है उससे उसके और भी ज़्यादा पाने की लालसा।
जितना हमारे पास है उससे और ज़्यादा पाने की हम इच्छा रखते हैं कि हमारे पास अगर मान लो दस रुपये हैं तो हम क्या सोचते हैं कि नहीं नहीं अब मेरे पास दस रुपये हैं, मुझे तो बीस रुपये चाहिए। और वो सच भी है, वो सही भी है कि हम ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसकी वजह से क्या होता है कि अगर हम कहीं पे सक्सेसफुल नहीं होते, वो हमारा सेटिस्फैक्शन का एंड कहीं नहीं आता। अब जब जहाँ पे अगर हम सक्सेसफुल नहीं होते, हम सक्सीड नहीं करते, तो वहाँ पे हम दुखी हो जाते हैं, हम वहाँ पे हैप्पी नहीं होते हैं, डिससेटिस्फाइड हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दुख हमें देखने को मिलता है। ठीक है, और उसके साथ इग्नोरेंस, उससे भी हमारा दुख बढ़ता है। Ignorance implies a misunderstanding of the self and reality. Ignorance का मतलब क्या है कि हम अपने आप को या जो भी सराउंडिंग्स है, जो सच है, जो एक्चुअल में री-, रियलिटी में है, हम उसको परसीव ही गलत तरीके से करते हैं, हम समझते ही गलत तरीके से हैं, उसकी वजह से वो क्या है, इग्नोरेंस। और जब हम गलत तरीके से, अब एक छोटी सी चीज़, अ, सिर्फ एक समझने के पर्पज़ से, मान लीजिए अगर आपके पेरेंट्स आपको कोई बात कह रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, वो आपके भले में कह रहे हैं, that is in your, uh, happiness, की भाई वो आप ही की खुशी के लिए होगा, आप ही, आप ही के वेलफेयर के लिए होगा। लेकिन आप उसको किस तरीके से परसीव कर, कर रहे हैं कि मम्मी पापा को तो मेरी पड़ी नहीं है, वो तो मेरे ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे, उनको तो मैं, अ, मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या नहीं चाहिए, या मेरे क्या, अ, मुझे क्या अच्छा लग रहा है, उस पर तो उनका ध्यान ही नहीं है, वो उनको तो मेरे से कुछ मतलब ही नहीं है। तो आप उसको किस तरीके से ले रहे हैं, नेगेटिव में। लेकिन अगर वो आपकी किसी चीज़ को मना कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो आपको आगे चल के वो आपको हार्म करेगी, वो हैबिट या वो चीज़ जिसके लिए आप उनको बोल रहे हैं, आप डिमांड कर रहे हैं। ठीक है, तो वो क्या है, वहाँ पे आपने मिसअंडरस्टैंडिंग, अ, मतलब उसको गलत तरीके से परसीव किया, गलत समझा है, तो वो क्या है, वो एक इग्नोरेंस है कि आप प्रॉपर तरीके से उसको नहीं देख पा रहे हैं, एनालाइज नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से अब उन्होंने अगर पेरेंट्स ने मना कर दिया तो आप दुखी होंगे कि मम्मी पापा को तो मेरी पड़ी नहीं है, वो तो मुझे देख ही नहीं रहे, आप दुखी हैं। वो दुख का रीज़न क्या है, आपकी इग्नोरेंस, कि आपने पूरी तरीके से उस सिचुएशन को और उनकी बातों को समझा ही नहीं, right. This can find relevance in developed countries ignoring climate change and its impact, which will affect whole humankind in the medium to long term. अब ये आज के टाइम पे क्यों रेलेवेंट है, किस वजह से रेलेवेंट है ये आज के टाइम पे, कि क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट, इग्नोरेंस हो रही है। क्लाइमेट चेंज हम जानते हैं कितना ज़्यादा हो रहा है, लेकिन उसको उस तरीके से टैकल नहीं किया जा रहा, उस तरीके से उस पर ध्यान दिया नहीं जा रहा है जिस तरीके से दिया जाना चाहिए। और ये सभी को, पूरी की पूरी पूरे के पूरे एनवायरनमेंट, पूरी की पूरी सृष्टि को इस तरीके से इम्पैक्ट करेगा कि सब कुछ नष्ट भी हो जाएगा। Medium to long term implications हमें इसके देखने को मिल भी रहे हैं आज, और आगे चल के और ज़्यादा वो बढ़ेंगे अगर प्रॉपर तरीके से काम नहीं किया गया तो। तो इसका क्या है कि ये दुख का ओरिजिन है कि ये जो इग्नोरेंस है ना, इग्नोर किया जा रहा है क्लाइमेट चेंज को, खास करके डेवलप्ड कंट्रीज ज़्यादा नहीं कर रही हैं, वो थोड़ा सा इग्नोरेंस रख रही हैं, तो इग्नोरेंस की वजह से क्या है, वो दुख होगा, ठीक है, दुख का ओरिजिन बल्कि हो चुका है, राइट। नेक्स्ट इज थर्ड, जो फोर नोबल ट्रूथ्स का थर्ड ट्रूथ है, the truth of the cessation of दुख, कि दुख को किस तरीके से ख़त्म करना है, कैसे। अब हमने ओरिजिन देख लिया, दुख देख लिया कैसे है, उसका ओरिजिन कहाँ से हो रहा है, अब हम उसको ख़त्म करने के लिए देखेंगे। सेसेशन ऑफ दुख is the objective of Buddhist spiritual practices. ये ऑब्जेक्टिव था कि जो बुद्धिस्ट की जो प्रैक्टिसेस थी, आध्यात्मिक प्रथाएं थी, उसका ऑब्जेक्टिव था दुख को ख़त्म करना। First is Buddhism lays down special emphasis on meditation, which in which is an activity of training the mind and helping to develop more beneficial attitudes toward life. अब बुद्धिज़्म ने क्या कहा था कि दुख को अगर ख़त्म करना है तो आपको अपने माइंड को ट्रेन करना है, मतलब अपने माइंड को अपने काबू में करना है, उसको कंट्रोल करना सीखना है। और वो आप किसकी हेल्प से कर सकते हैं? मेडिटेशन की मदद से आप कर सकते हैं, और आप एक अपना अच्छा एटीट्यूड बना सकते हैं लाइफ की तरफ। क्योंकि माइंड क्या है, अगर आपने अपने माइंड को कंट्रोल करना सीख लिया तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं। तो इसीलिए बुद्ध ने कहा कि मेडिटेशन एक बहुत ही पावरफुल टूल है और मेडिटेशन से आप अपने माइंड को ट्रेन कर सकते हैं, कंट्रोल करना सीख सकते हैं। Meditation can help people to deal with increasing mental disorders in the age of smartphones and help to and lead to moral and mental self improvement. अब आज के टाइम पे इसकी रेलेवेंस इतनी ज़्यादा क्यों है? दुख को ख़त्म करने के लिए मेडिटेशन की ज़्यादा आज के टाइम पे ज़रूरत है। क्यों है? क्योंकि बहुत ज़्यादा मेंटल डिसऑर्डर्स बढ़ते जा रहे हैं आज के टाइम पे। जैसे जैसे स्मार्टफोन्स बढ़ते जा रहे हैं, उसका यूसेज बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह से मेंटल डिसऑर्डर्स बढ़ते जा रहे हैं। अब हम देखें कि पेशेंस लेवल भी बहुत ज़्यादा कम हो रहा है आज के यूथ में, बहुत पेशेंस लेवल कम है। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई वीडियो चल वीडियो देख रहे हैं हम, ठीक है, तो उसमें अगर वो होता है ना कि लेटेंसी स्पीड अच्छी नहीं है, वो गोला गोला घूम रहा है, धीरे धीरे चल रहा है, तो क्या हो रहा है उसमें पेशेंस ही नहीं होता, वो इतना फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। तो उससे क्या है, वो उनका डिसऑर्डर हो रहा है, वो अपने माइंड को कंट्रोल ही नहीं कर रहा है, वो पेशेंस लेवल ही ख़त्म हो रहा है। तो मेडिटेशन से वो प्रॉपर तरीके से इम्प्रूवमेंट कर पाएंगे, मोरली भी और मेंटली भी, ठीक है। तो इसीलिए ये ट्रुथ या ये बुद्ध की टीचिंग आज के टाइम पे रेलेवेंट है।
अब लास्ट जो उनका ट्रुथ है वो क्या है, truth of the path leading to the cessation of दुख। अब दुख को कैसे ख़त्म करना है, मतलब दुख को ख़त्म करना है कि हमको मेडिटेशन करनी है। अब उसका लेकिन प्रॉपर पाथ क्या है उन्होंने वो बताया है कि दुख का वे क्या है उसको ख़त्म करने का। इसको क्या भी कहा गया है, एट फोल्ड पाथ भी कहा जाता है इसको। उसमें क्या चीज़ें आ रही है, राइट अंडरस्टैंडिंग कि आपके, आपको सही समझ लेके आनी है उसको ख़त्म करने के लिए, सही समझ होनी चाहिए कि भाई वही इग्नोरेंस आ गई इसमें कि इग्नोर ना करो, आप प्रॉपर तरीके से समझो तो आपको दुख नहीं होगा। राइट थॉट, प्रॉपर तरीके से सोचना है, जैसे बोलते हैं ना बोलने से पहले दो बार सोचो, सोचना है। राइट स्पीच, सही बोलो। राइट एक्शन, सही टाइम पे सही एक्शन लो, सही डिसीजन लो, ठीक है। राइट लाइवलीहुड, प्रॉपर तरीके से रहो, कोई वो काम नहीं है। राइट एफर्ट, प्रॉपर तरीके से जहाँ पे ज़रूरत है एफर्ट डालने की, जितना ज़्यादा उतना वहाँ डालो, जहाँ कम की ज़रूरत है वहाँ कम, जहाँ पे न्यूट्रल रहना है वहाँ न्यूट्रल, ठीक है। तो वो आपको वही अंडरस्टैंडिंग की प्रॉपर रखनी है कि कहाँ पे क्या चीज़ ज़रूरी है। माइंडफुलनेस होनी चाहिए आपको, ठीक है, आपके पास। और राइट कंसंट्रेशन, प्रॉपर कंसंट्रेशन के साथ आपको फोकस के साथ हर काम को करना है। अब राइट स्पीच यहाँ पे क्या एनविजेज करती है, abstaining from telling lies and speaking deceitfully, ठीक है। This can be applied to tackle increasing hate speech and growing intolerance in society. अभी आज के टाइम पे किस तरीके से रेलिवेंट है, जैसे राइट स्पीच है मतलब कि सही बोलना है। आज के टाइम पे क्या हो रहा है, झूठ बढ़ती जा रही है, लोग बहुत ज़्यादा झूठ बोलते हैं, ठीक है। और जैसे कहते हैं ना कि गलत बोलते हैं, आपके लिए बुरा भला कहते हैं, झूठ बोलते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं और हेट्रेड इंक्रीज होती है। और जैसे अभी हमें हेट स्पीच का कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है कि हेट स्पीच कि आपके बारे में किसी को डी डीफेम करने के लिए बोला जा रहा है, किसी के बारे में गलत बोला जा रहा है, गलत तरीके से बोला जा रहा है, तो वो हम टॉलरेट सॉरी वो हम टैकल कर सकते हैं राइट स्पीच के माध्यम से। फिर हम बात करें अगर राइट लाइवलीहुड की, it implies that one should follow righteous means of earning wealth. This finds relevance in growing inequalities and corruption in the economic sphere. अब राइट लाइवलीहुड का क्या है कि हम जो कमा रहे हैं हम ईमानदारी से कमाएँ, लेकिन वो आज के टाइम पे क्यों रेलिवेंट है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार, करप्शन देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ये हमें, अ, हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है आज के टाइम पे। और अगर हम राइट एफर्ट की बात करें, it can lead to self discipline, honesty, altruism and compassion, which can tackle ongoing social decay. Right effort मतलब कि हम अपने आप को डिसिप्लिन तरीके से और ईमानदारी से, ऑनेस्टी से, पूरी अपनी डेडिकेशन के साथ काम करें, लेकिन ये भी आज के टाइम पे हमें कम देखने को मिलती है, ठीक है। जो सोशल डीके है चल रहा है उसको हम टैकल कर सकते हैं, सामाजिक क्षय से निपट सकते हैं हम अगर इस, अ, बुद्ध की टीचिंग को फॉलो करते हैं तो।
राइट। तो ये थे हमारे फोर नोबल ट्रुथ्स जो buddha ने दिए थे और इसमें हमने buddha की टीचिंग्स को देखी और साथ ही साथ इनकी क्या आज के टाइम पे क्यों रेलिवेंट है हमने वो भी देखा। So on the concluding note, the relevance of Buddhism can be traced from the words of Dalai Lama, who stated that the 20th century was a century of war and violence. It was the work of humanity to ensure the 21st century goes on the way of peace and dialogue. अब बुद्धिज़्म का रेलेवेंस हम कहाँ से भी देख सकते हैं। दलाई लामा ने क्या बोला था कि जो ट्वेंटियथ सेंचुरी मतलब कि जो नाइनटीन हंड्रेड्स वाला हमें देखने को मिला पीरियड नाइनटीन हंड्रेड्स वाला ट्वेंटियथ सेंचुरी जिसे हम कहते हैं, वो पूरा हमें वॉर और वॉयलेंस से भरा हुआ देखने को मिला, मतलब युद्ध और हिंसा थे। तो ये लोगों का, ये हम लोगों का ही काम है कि हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को जो आज है हम जी रहे हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को हम बिल्कुल पीस और पीसफुल बनाएं और एक अच्छे तरीके से रहें, पीसफुल तरीके से, शांतिपूर्वक तरीके से रहें। तो वो हमारा काम है बनाने का, राइट। तो इस तरीके से buddha की टीचिंग्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज के टाइम पे तो बहुत ही ज़्यादा उसकी इम्पोर्टेंस बढ़ चुकी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पीस मेंटेन करने के लिए और एक हार्मनी क्रिएट करने के लिए। ठीक है guys, so this was all for this question. I hope you all have like this analysis. अपना फीडबैक गाइस हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।